दोस्तों, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, अगर आपको अचानक से कभी पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो सिर्फ तीन document के ऊपर आप पाँच लाख रुपए तक का Instant loan इस एप्लीकेशन से ले सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये loan आपका पचास हज़ार रुपये से शुरू हो जाता है और मैक्सिमम आप पाँच लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप एलिजिबल कितने loan के लिए हैं। बस आपको सिंपल से कुछ आसान से स्टेप को फॉलो करना है अपने फ़ोन की मदद से और कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप इंस्टेंटली पचास हज़ार रुपये से ऊपर का loan ले सकते हैं। अगर आपको कभी भी अचानक से इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो किसी भी तरीके का गारंटी नहीं देना है, कहीं विजिट नहीं करना है और बिना किसी सिक्योरिटी, बिना किसी एडवांस पेमेंट के, इवन आपको बिना किसी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंटेशन के loan यहाँ से मिल जाता है। loan लेने के लिए रिक्वायर्ड document ऑलमोस्ट तीन होते हैं। तीन document को अपलोड करके loan आप यहाँ से ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट है कि ये एप्लीकेशन आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन है। अगर आपके पास मंथली इनकम का सोर्स है, इस एप्लीकेशन से घर बैठे फ़ोन की मदद से आप loan ले सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, पूरी डिटेल आपको बताने वाला हूँ कहाँ पे आपको अप्लाई करना है और किस तरीके से आप अपनी एलिजिबिलिटी चेक करेंगे, इंटरेस्ट क्या है, वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। इंटरेस्ट रेट की अगर बात कर लूँ तो यहाँ पे मिनिमम जो इंटरेस्ट रेट है वो ट्वेल्व परसेंट का है, ऑलमोस्ट 11.50%। ये फ्लैक्चुएट होगा, ये 20% तक भी जा सकता है सालाना, जो भी आप loan लेते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है आपका क्रेडिट हिस्ट्री क्या है। तो इसी तरीके के फाइनेंशियल अपडेट हमेशा देखने के लिए channel को अभी सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर हिट करिए ताकि आगे भी आपको इसी तरीके की इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा मिलती रहे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, अगर आपको Instant loan की रिक्वायरमेंट है, ये फॉर्म जो है आपको फिल करना है और साइन अप कर लेना है। इस फॉर्म के बारे में हम बाद में बात करेंगे, सबसे पहले तो इस ऑर्गेनाइजेशन की और डिटेल समझते हैं। देख पा रहे हैं यह application peer to peer lending platform है। अगर आप चाहें यहाँ पे इन्वेस्ट भी कर सकते हैं और अगर आपको loan की रिक्वायरमेंट है आप loan भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। loan की अगर बात करूँ तो सिंपल सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। जैसा कि देख पा रहे हैं इस ऑर्गेनाइजेशन में लगभग तिरपन हज़ार से ज़्यादा रजिस्टर्ड इन्वेस्टर्स हैं जो अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, loan प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पे loan लेने वालों की गिनती भी काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ पे लास्ट मंथ जो loan के लिए इंक्वायरी हुई है वो भी आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, जैसा कि इनका डेटाबेस में मेंशन है। ये किसी भी तरीके का प्रचार और प्रमोशन नहीं है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल करिएगा, उसके बाद loan अप्लाई करिएगा। यह इंपॉर्टेंट है कि आपको loan से पहले किसी भी तरीके का भुगतान नहीं करना है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, बस वीडियो को एंड तक देखिए।
जैसा कि देख पा रहे हैं, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है दिल्ली की है और यहाँ पे इनका कॉन्टैक्ट डिटेल भी है और ईमेल आईडी भी है। अगर आप चाहें तो डायरेक्टली क्वेरी भी कर सकते हैं, जो भी आपकी जो है नीड है। अगर आप इस एप्लीकेशन से loan लेने वाले हैं, उसके पहले हम समझते हैं कि आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है क्या फॉलो करना होगा। जैसा कि देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने टैप किया और loan सेक्शन पे मैंने यहाँ पे टैप किया। यहाँ पे देख पा रहे हैं अलग अलग loan फैसिलिटी कंपनी प्रोवाइड करती है। Instant personal loan, short term loan, marriage loan, debit consolidate loan, credit card repayment loan, personal loan, small personal loan, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। मैं बात करता हूँ यहाँ पे Instant Personal Loan की। Instant Personal Loan पे जैसे ही हमने टिक किया और क्लिक करने के बाद जो डिटेल आपके सामने में आएगा, यहाँ पे हम देख सकते हैं, जान सकते हैं कि हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाली है अगर हम यहाँ पे loan अप्लाई करते हैं। तो एलिजिबिलिटी सेक्शन पे टैप करते हैं। अगर आप एक इंडियन सिटीजन हैं तो आप इस एप्लीकेशन से loan ले सकते हैं। इसके अलावा आपकी उम्र 21 ईयर होनी चाहिए, आपके पास वैलिड फोटो आईडी प्रूफ होना चाहिए, इसके बाद बैंक अकाउंट होना चाहिए और जो मंथली इनकम है, जो मंथली इनकम सोर्स है वो पंद्रह हज़ार रुपये कम से कम होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट है कि ये सैलरी आपके अकाउंट में ट्रांजेक्ट होता हुआ दिखाई देना चाहिए। बेशक आपके पास सैलरी स्लिप ना हो, आप बैंक स्टेटमेंट अपलोड करके loan ले सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स की अगर बात कर लूँ तो यहाँ पे फ़ोटो आईडी प्रूफ, इसके बाद आपका एड्रेस प्रूफ और इनकम का जो सोर्स है बैंक स्टेटमेंट के साथ आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं। समहाउ अगर आप यहाँ पे loan अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे सैलरी स्लिप भी देना पड़ सकता है एज ए सैलरीड एम्प्लॉयड अगर आप चूज करते हैं। इसके अलावा अगर आप इस एप्लीकेशन से loan ले रहे हैं तो अपनी जो है सिटी, वर्किंग सिटी भी आपको देखना होगा। How to apply, कैसे अप्लाई करना है उसके लिए मैं आपको आगे डिटेल में बताने वाला हूँ। रीपेमेंट करने के लिए भी आपको यहाँ पे सेक्शन दिखाई दे जाएगा। यहाँ पे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। सपोज अगर आप दो लाख रुपए का loan लेते हैं ट्वेल्व परसेंट के सालाना इंटरेस्ट के ऊपर, तो ट्वेल्व मंथ के EMI के ऊपर आपका जो EMI आएगा, यानी कि रीपेमेंट जो आपको करना पड़ेगा सत्रह हज़ार सात सौ उनहत्तर रुपये पर मंथ करना होगा आपको यहाँ पे। टोटल आपने इंटरेस्ट पे किया ट्वेल्व मंथ के अंदर में तेरह हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये, ये ट्वेल्व परसेंट सालाना की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको जो टोटल रिपेमेंट करना पड़ा दो लाख तेरह हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये। इसके अलावा आपका जो है प्रोसेसिंग फ़ी और बाकी चीज़ें भी आपका डेबिट होता है, तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा। रीपेमेंट करने के लिए अलग अलग ऑप्शन है यहाँ पे, जैसा कि देख पा रहे हैं। अब इस एप्लीकेशन से loan लेने के लिए हमें प्ले स्टोर के ऊपर जाना होगा और प्ले स्टोर के ऊपर आपको जाकर सर्च करना है lendbox. Lendbox आपको सर्च करना है, ये एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन से आप Instant Loan ले सकते हैं। एप्लीकेशन को फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करिए और loan अप्लाई करिए। यहाँ पे शुरू का जो loan होगा वो पंद्रह हज़ार रुपये तक होगा, जो कि दो हज़ार रुपये से शुरू हो जाता है। जैसे जैसे आप रीपेमेंट करेंगे आपका loan इम्प्रूव होता चला जाएगा स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आप lendbox से Instant Loan ले सकते हैं। ये था आज का अपडेट, उम्मीद है पसंद आया होगा। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आई हो प्लीज़ लाइक और शेयर करने के साथ channel को सब्सक्राइब करिए ताकि आगे भी आपको इसी तरीके के इंटरेस्टिंग अपडेट हमेशा मिलती रहे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।